हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपका स्वागत करता हूं फिर से हमारे नए यूट्यूब वीडियो में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं हम अपने पशुओं को Milkogen table देकर किस प्रकार से इनका दूध बढ़ा सकते हैं। उससे पहले दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो। दोस्तों हमारे हाथ में है Milkogen table, जिसे देकर हम अपने किसी भी पशु का दूध बढ़ा सकते हैं, यानी गाय, भैंस, भेड़, बकरियां, मुख्यतः रूप से हम इनका दूध बहुत ही अच्छी तरह से बढ़ा सकते हैं। दोस्तों Milkogen table की एमआरपी है, एक डब्बे की एमआरपी है एक सौ पच्चीस रुपये, आपको एक सौ पाँच रुपये के नियर अबाउट मार्केट में मिल जाएगा। दोस्तों आपको यह देना कैसे है, आपको लाइव इस वीडियो में दिखाया जाएगा किस प्रकार से आप अपने पशु को यह दवा देंगे, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। सबसे पहले दोस्तों हमने Milkogen table को ओपन कर दिया है। ओपन करने के बाद आप देख सकते हो इसमें बहुत सारे छोटे-छोटे पीस है, यानी टोटल सौ टैबलेट इस डब्बे में आता है। तो हम क्या करना होगा, हमें एक दिन में पशु को तीन बार टैबलेट देना, देना चाहिए। पाँच टैबलेट सुबह, पाँच टैबलेट शाम और पाँच टैबलेट दोपहर में। लेकिन दोस्तों अगर आपको समय नहीं है तीन टाइम देने का तो आप दो टाइम दे सकते हो, यानी द-, दस टैबलेट सुबह और दस टैबलेट शाम। आपको देना कैसे आप इस वीडियो में देख सकते हो। आसानी से आपको रोटी के ऊपर इस दवा को रखना है और आसानी से आपको जिस पशु को भी खिलाना है उसे आप खिला सकते हो। दोस्तों यह हमारी भैंस है, हम इसको इस यह Milkogen table को खिलाएंगे। आप देख सकते हो किस प्रकार से कितनी आसानी से यह भैंस हमारी इस Milkogen table को, रोटी को दोनों साथ में ही बहुत ही आसानी से खा गई। किसी भी प्रकार की स्मेल नहीं आती इस दवा से। यह दवा खाने में स्वादिष्ट होता है। तो दोस्तों आपने देख ही लिया होगा किस कितनी आसानी से हम अपने भैंस को Milkogen table खिला दिए हैं। उसके बाद दोस्तों हम दूसरी तैयार कर रहे हैं, दूसरी अपने गाय को देने के लिए। तो क्या करेंगे, हम ऑटोमेटिक रोटी के जो छिलके रहते हैं उनको थोड़ा फाड़ देंगे। फाड़ने के बाद उनके अंदर दवा को डाल देंगे, ताकि कभी-कभी जो गाय होती है वह स्मेल के कारण नहीं खाती है। तो अगर आप अंदर डाल दोगे तो इन इनको स्मेल नहीं आएगी, स्मेल कम आएगी, आपकी पशु आसानी से इस दवा को खा जाएगी। तो दोस्तों आप देख सकते हो। लेकिन दोस्तों आप एक बात याद रखना, यह एक प्रेगनेंसी सेफ दवा है। आप अपने गाभिन पशु को भी दे सकते हो, बिना गाभिन गाभिन पशु को भी दे सकते हो। इसका किसी भी प्रकार का साइड इफेक्ट नहीं होता है। दोस्तों Milkogen table देकर आप अपने पशु का दूध काफ़ी हद तक बढ़ा सकते हैं। यानी दोस्तों अगर आज आपसे बोले हम बात करें तो आप दो दिनों के अंदर अपने पशु का दूध बढ़ा सकते हैं। आप दो दिन दवा देने के बाद आपके पशु में दूध काफ़ी अच्छी मात्रा में बढ़ जाएगी। तो दोस्तों आपको हमारा यह वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। अगर आपके पशुओं में किसी भी प्रकार की समस्या हो तो आप हमारे वीडियो में कमेंट करें। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद हमारे यूट्यूब फैमिली में।